Hi friends, आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है, इसका मतलब आप ये जानना चाहते हैं कि हमेशा मोटिवेटेड कैसे रहें। हम में से बहुत सारे लोग हमेशा मोटिवेटेड रहने के लिए बहुत सारे उपाय अपनाते हैं, जैसे वो मोटिवेशनल सेमिनार में जाते हैं, मोटिवेशनल ऑडियो सुनते हैं, मोटिवेशनल बुक्स पढ़ते हैं, या उन सफल लोगों से मिलते हैं जिन्होंने अपने जीवन में बहुत अधिक सफलता हासिल की है और बहुत अधिक मोटिवेट हो जाते हैं। और मोटिवेट होने के बाद उन्हें ऐसा लगता है कि मैं अपनी लाइफ में सब कुछ अचीव कर सकता हूँ, बड़ी बड़ी परेशानियों को पार कर सकता हूँ। और धीरे धीरे जैसे जैसे समय बीतता जाता है मोटिवेशन का लेवल कम होने लगता है और कई बार ये खत्म हो जाता है। चलिए मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, क्या हम एक बार खाना खा के हमेशा के लिए अपनी भूख मिटा सकते हैं, या एक बार अच्छे से पानी पी के अपनी हमेशा की प्यास बुझा सकते हैं? नहीं ना। जैसे जैसे हमें भूख लगती है हमें भोजन की आवश्यकता होती है, प्यास लगने पर पानी की आवश्यकता होती है। मतलब यदि वो चीज़ हमें मिल जाए तो हमारी संतुष्टि हो जाती है। ठीक इसी तरह से मोटिवेशन भी सदा एक समान नहीं रहता। कभी तो हम बहुत अधिक मोटिवेटेड होते हैं और कभी मोटिवेशन कम होने लगता है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है मोटिवेशन का लेवल कम हो जाता है, क्योंकि हम ये नहीं समझ पाते कि वास्तविकता में ये मोटिवेशन हमें मिल कहाँ से रहा है। मोटिवेशन हमें दो तरह से प्राप्त होता है। एक बाहरी मोटिवेशन, किसी व्यक्ति की सफलता को देखकर, कोई motivational video सुनकर, मोटिवेशनल सेमिनार में जाके, या किसी व्यक्ति की सफलता को समझकर हम बहुत अधिक मोटिवेट हो जाते हैं और हमें लगता है कि हम भी सफलता को आसानी से पा सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, ये जो बाहरी मोटिवेशन होता है वो समय के साथ साथ धीरे धीरे कम होने लगता है और कई बार समाप्त भी हो जाता है। दूसरा मोटिवेशन वो मोटिवेशन होता है जो हमारे अंदर से पैदा होता है, और जब ये मोटिवेशन अंदर से पैदा होता है तो ये हमारी अंतरात्मा का मोटिवेशन होता है। वो किसी भी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हो सकता है और जब तक हम उस लक्ष्य तक नहीं पहुंच जाते हम सदा ही मोटिवेटेड बने रहते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि वो सफलता, वो लक्ष्य, वो टारगेट हमें हर कीमत पर हासिल करना है, और जब तक वो हासिल नहीं हो जाता हम वैसे तड़पते रहते हैं जैसे पानी के बिना मछली तड़पती है। अगर आप हमेशा मोटिवेटेड रहना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने लक्ष्य को निर्धारित करें और लक्ष्य निर्धारित करते समय ये सुनिश्चित करें कि आप उस लक्ष्य को क्यों हासिल करना चाहते हैं। और एक बार जब आपको क्यों का जवाब मिल जाएगा तो आप सही तरीके से मोटिवेट हो पाएंगे। और जब आपका मोटिवेशन लेवल कम होने लगे तो अपनी उस इमेजिनेशन को एक बार पुनः दोहराएं। आप देखें कि उस समय आपको सफलता मिलने पर क्या लाभ होगा, उस सफलता से आपकी कितनी शोहरत होगी, उस सफलता से आप अपने जीवन में किस लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। और जैसे ही आप उस इमेजिनेशन को दोबारा दोहराएंगे आपका मोटिवेशन लेवल दोबारा से मजबूत हो जाएगा और कई गुना बढ़ जाएगा। और यदि किसी कारण से आपका मोटिवेशन लेवल डाउन हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, हमारी टीम आपके उस सवाल का जवाब जरूर देगी। So friends, stay motivated and stay inspired with me. I am Doctor Amit Maheshwari, a business trainer, corporate trainer and motivational speaker. मैं आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।